आपकी दया से राना साहब मेरी बेटिया सुहागन बन गई हम यही सुनना चाहते थे राना साहब ये दोनों आपका आशीरवाद लेने आए हैं जाओ बेटी बस जीते रहो जीते रहो जब कभी हमाई जूद पड़े तो यहां की दर्वाजे हमेशा खुले मिलेंगे आपका घर घर नहीं है राना साहब गरीबों और कमजोरों की वो चौकट है यहां से कभी कोई खाली हाथ वापिस नहीं गया इस देवता के चरण शू बेटा इनी की कृपा से तु मुझ जैसे अपाहिज का बेटा आज भी ऐसी हो गया हमें देवता मत कहो बाबा हमें अमीरों की ताकत कर नहीं गरीबों की कमजोरी का हिसास है और फिर देवता तकदीर बनाते हैं जो उनके हाथ में है हम तो सिरफ तद्बीर बताते हैं रगू तुम सिधात इंडेस्टिस में फोन कर दो कल सुबह वहां जाकर नौकरी शुरू कर देना राना साब इंटर्वियू हमारे फोन के बाद इंटर्वियू नहीं होता लेटर अपॉइंट्मेंट सीधा मिलता है गोवर्धन सेट आय हुए हैं कॉन्फरेंस रूम में उनन वो है सोनु बदमाश दादा दादा तो इस दुनिया में सर्फ दो हैं एक उपरवाला और दूसरे हम बोलो बात क्या है आज से पाइच साल पहले सोनु क्लब खोलने के लिए मुझसे बीस लाख रुपे कर्ज ले गया था सूद मिलाकर आज 25 लाख हो गये उसके घर और क्ल पूर्बा ना थाले को दान कर देना सोनु को उठा लाओ राना साब आप अच्छी तरह जानते हैं कि के हमारी डीके से बर्सों पुरानी दुश्मनी है जी हाँ यही और हम यह भी जानते हैं के डीके और उसका दूसा भाई रिक्कू दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर करते हैं और उनका तीसा वाई सोनु अपने भाईयों के बल्बूते पर सेट गॉर्द अंदास के 25 रुपया हाजम कर गया लेकिन सोनु को चेड़ने का मतलब होगा हमारी डीके के साथ और ग्यारी दुश्मनी दुश्मनी और दोस्ती अगर गाड़ी नहो तो उसमें कोई रंग नहीं आता चिंगू हमें सोनु जिन्दा चाहिए 24 घंटे के अंदर इस काम के लिए मुन्ना और ताहिर को भेज़ दे हमें सोनु को उठवा कर लाना है जिन्दा मुर्दा नहीं तो फिर यह काम कुन करेगा सिर्फ एक आदमी और तुम लोगों ने अभी उसे देखा भी नहीं और सोनु कभी खौब में नहीं सो सकता के वो हमारा आदमी होगा कुछ ही दिनों से वो हमारे साथ काम कर रहा है नहायत चुस्त चालाक और फुर्तीला सुना है तुम बहुत बड़े डादा बन गए हो हाँ राना आ नहीं कहते राना को जी कहते मुझे पिंजर में कोई कहती ही कर सकता पिंजरा तो वो है जहां से हमने तुम्हें मंगपाया था यह तो शेर की गुपा है यहां अगर तुमने करवट भी ली तो समझो मौत को बुलावा दिया हमारी शनो आज रात अपने आवाज को अपने सीने में घोंट लो और कल सुबह का इंतजार करो जब तुम्हारे चीखे सुनकर शाय समंदर भी थर राउट थे जिसे हम यह लाते हैं उससे सिर्फ एक बार सवाल पुछते हैं और सोनू हमारे कान नहीं सुन सकते अगर ना सुन ले तो हमारे कानों से अंगारे निकलने लगते हैं और ना कहने वाले का हशर यह होता है अब बोलो रुपया वापस ला रहे हो या नहीं नहीं लाला साब मैं आजी पेसे लाटा दूंगा आजी पेसे लाटा दूंगा मैं खोल दो इसे यह कुछ रुपये तुम्हारा हिनाम हिनाम कैसा मैंने तो आपका दियावा हुक्म और अपना फर्ज अदा किया है लेकिन सोनु ने अभी तक यहीं ना के रुपये नहीं भेजे जी जाए एक बात और याद रखना मौत का खौफ आम आदमी की बहुत बड़ी कमजोरी है और यहीं खौफ सोनु को रुपया भेजने पर मजबूर कर देगा सोनु ने रुपय भेजवा दिये राना साथ माफ करना बापू आखिर तुमको तुम्हारे प्राइवेट टेलफून नंबर पर लपेट ही लिया क्या करें मजबूरी थी क्योंकि तुमसे बात करना बहुत जरूरी था सुनाए कि वर्सुवा बीच पर बीस लाग का माल पुलिस पकड़ेगी और पुलिस को लपेटे में डाल कर दूसरी तरफ से तुम दो क्रोड का माल हजम कर जाओगे ना बापुना ऐसा मत करना क्यूंकि पिछले महिने तुमने हमारा एक क्रोड का माल लपेट लिया था अब हमारी बारी है हम कुत्तों से बात नहीं करते शेर की दाहाड तो पहचानते हो ना रणा ठीके पोटिया नोचने वाला गीदर गला फाने से शेर नहीं बन जाता राना डीके इंट का जवाब पत्थर से देना जानता है बिना बताए मिलावट की जाती है माल नहीं उठवाया जाता इसलिए पहले इतला दे रहा हूँ के बीस लाग का माल पुलिस को मिलेगा और दो करोड का मैं ले जाओंगा राना का माल तो बड़ी शान से राना तक पहुंचेगा डीके ले जाने की बात तो भूल जाओ अगर तुमने गलती से उसे कहीं देख भी लिया तो हम तुम्हें ऐसी माउत मारेंगे तुम्हारी आने वाली नसलों की मिंग भी उस माउत की खाफ से उड़ जाएगी